Rajasthan के रावतभाटा स्थित nuclear plant ने ऐतिहासिक कामयाबी हासिल की। इस प्लांट ने लगातार सात सौ पैंसठ दिन तक बिजली पैदा कर दुनिया में दूसरा स्थान हासिल कर लिया और उस मुकाम पर पहुँचने के लिए इसने अमेरिका जैसे देश को पीछा पछाड़ा। हमारे साइंस एडिटर पल्लव बागला की एक्सक्लूसिव रिपोर्ट। ये Nuclear Plant देश के परमाणु कार्यक्रम का हीरो बन गया है और साइंटिस्ट यहाँ पर एक सपने के पूरा होने का जश्न मना रहे हैं। कुछ समय पहले तक ये Nuclear Plant विदेशी प्रतिबंधों से जूझ रहा था, लेकिन आज इस Nuclear Plant ने ज्यादातर विदेशी न्यूक्लियर प्लांटों को पीछे छोड़ दिया है और लगातार बिजली सप्लाई के मामले में दुनिया में दूसरे स्थान पर आ गया है। आमतौर पर एक Nuclear Plant को एक साल में एक बार रिपेयर करना पड़ता है, लेकिन Rajasthan के रावतभाटा के इस प्लांट ने लगातार सात सौ पैंसठ दिन तक बिजली की सप्लाई कर ऐतिहासिक कामयाबी हासिल की है। ये कामयाबी इसलिए भी अहम है क्योंकि Rajasthan का ये Nuclear Plant देश के परमाणु कार्यक्रम की नर्सरी के तौर पर देखा जाता है, लेकिन इसकी कामयाबी ने अब इसे ऐतिहासिक बना दिया है।
जब हम देखते हैं कि न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन के बहुत सारे प्लांट्स जो कि एक साल से ज़्यादा लगातार ऑपरेट करते रहे हैं, उनकी श्रृंखला में आगे बढ़ते हुए Rajasthan की यूनिट ने आज जब 765 डेज़ लगातार ऑपरेशन किया है, तो हम सभी न्यूक्लियर पावर कॉरपोरेशन के एम्प्लॉयज़ को अपना अपना सपना साकार होता हुआ दिखाई देता है।
हिंदुस्तान के न्यूक्लियर प्रोग्राम के लिए बड़ा अहम दिन। मैं Rajasthan एटॉमिक पावर स्टेशन के अंदर हूं। मेरे पीछे है unit 5 Rajasthan atomic power station का। आज इस रिएक्टर ने सात सौ पैंसठ दिन तक कंटिन्यूअसली बिजली पैदा करने का रिकॉर्ड कायम किया है। लगातार बिजली पैदा करना एक न्यूक्लियर रिएक्टर के लिए बहुत अहम बात होती है। आमतौर पे न्यूक्लियर रिएक्टर साल भर के अंदर बंद किए जाते हैं, ये दो साल से ज़्यादा कंटिन्यूअसली ऑपरेट कर रहा है।
पिछले सात सौ पैंसठ दिनों में इस प्लांट की 220 मेगावाट यूनिट ने 25 लाख लोगों की जरूरत के मुताबिक बिजली पैदा की है। यहाँ की बिजली से Rajasthan और यूपी के लाखों घर रोशन हुए हैं। इस दौरान 1200 करोड़ रुपए का राजस्व भी हासिल हुआ है। हालांकि दूसरी ओर 40 टन प्राकृतिक यूरेनियम को जलाकर इस प्लांट ने 33 क्यूबिक मीटर रेडियो एक्टिव कचरा भी पैदा किया है और ये कचरा लंबे वक्त तक एक खतरा बना रह सकता है। इसके बावजूद इस प्लांट की कामयाबी अहम है। अब इसे जल्द ही रूटीन मेंटेनेंस और सुरक्षा जांच के लिए बंद किया जाएगा। एक और अहम बात यह भी है कि इस प्लांट को भारत और ऑस्ट्रेलिया के बीच हुए परमाणु करार से भी फायदा होगा। रावतभाटा से पल्लव बागला की रिपोर्ट, NDTV India.